अस्सलाम वालेकुम Grade 4, कैसे हैं आप सब? How are you all? My name is Ridah Khalid and I welcome you back to my lessons. आज हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर 17 के बारे में, जो कि है एक फिल्म के ऊपर। Have you ever been in a film? क्या आप कभी किसी फिल्म में या मूवी में आए हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप में से कोई भी नहीं आया होगा, क्योंकि हम तो छोटे-छोटे बच्चे हैं। तो हम आज बात करने वाले हैं कुछ फेमस बच्चों के बारे में जो कहाँ पर हैं, मूवीज और फिल्म्स के अंदर। आज हम बात करेंगे lesson number 1 and lesson number 2 के बारे में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप घर पे बैठ के सारा काम कर रहे हैं और साथ-साथ इन वीडियो लेसन्स को देख के सारा काम अपनी ओपीई बुक्स पे कंप्लीट कर रहे हैं। तो बच्चों आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। जल्दी से अपनी ओपीई बुक्स निकाल लीजिए, साथ एक नोटबुक और पेंसिल पकड़ लीजिए, क्योंकि आज का काम स्टार्ट होने लगा है। तो Grade 4, हम बात कर रहे थे मूवीज के बारे में। आपने बहुत सारी मूवीज तो देखी होंगी, बच्चों वाली मूवीज भी और बड़ों वाली मूवीज भी। तो आपने मूवीज के अंदर देखा है जो चाइल्ड स्टार यानी जो बच्चे होते हैं, तो वो बच्चे मूवीज में कैसे आ जाते हैं? आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही चाइल्ड स्टार यानी एक ऐसी बच्ची के बारे में जो कि क्या है, बहुत छोटी उम्र से ही एक मूवी में आके मशहूर हो गई यानी फेमस हो गई। तो आज का जो हमारा टाइटल है वो इसी बारे में है। हम कर रहे हैं यूनिट नंबर 17 और जो हमारा टाइटल है वो है have you ever been in a film. क्या तुम कभी किसी फिल्म में आई हो या आए हो? तो ये है हमारा आज का इस यूनिट का टाइटल। अच्छा जी, लेसन नंबर 1 हम करने जा रहे हैं, पेज नंबर 86। जल्दी से पेज 86 निकाल लें जी। हम करने जा रहे हैं बच्चों listen and speak, यानी जो हमारा पहला लेसन है, पहला टॉपिक है वो है listen and speak. सबसे पहले हम करेंगे इंट्रोडक्शन, vocabulary में क्या पढ़ेंगे, ग्रामर में क्या पढ़ेंगे, उस सब का। उसके बाद हम करेंगे अपनी एक्सरसाइजेस को स्टार्ट। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि vocabulary इस पूरे के पूरे यूनिट में किस तरह की आएगी। हमें ये पता है कि जब हम मूवीज की बात करते हैं तो हम जो vocabulary यूज करते हैं, जो words बोलते हैं, वो है film, producers, camera, cameraman, film producer, film maker. ये जो सारे words मैंने बोले हैं, ये सारे words हम कहाँ पढ़ेंगे, इस पूरे यूनिट के अंदर। ठीक है, कुछ words जो यहाँ मैं लिख रही हूँ ये फेमस words हैं जो हमने इस यूनिट के अंदर पढ़ने हैं। ठीक है, फिल्म मेकर, प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स और एक और वर्ड मैं यहाँ लिख देती हूँ, फिल्म प्रोड्यूसर। ठीक है, हाँ जी, ये जो words मैंने यहाँ लिखे हैं ये आपके इस पूरे यूनिट में यूज होंगे, तो आपने देखना है कि इन words का क्या मीनिंग है। फिल्म प्रोड्यूसर एक ऐसा शख्स जो क्या करता है, आइडिया देता है और फिल्म जैसे जैसे बनती है, कैमराज यूज होते हैं, उन सारी चीजों को देखता है, तो उसको कहते हैं film producer, film maker. Director क्या होता है? डायरेक्टर वो इंसान होता है जो बैठ के डायरेक्शंस दे रहा है, जिसका आइडिया है, और आइडिया आगे एग्जीक्यूट कौन कर रहा है, आइडिया पूरा कौन कर रहा है, प्रोड्यूसर या प्रोड्यूसर्स, यानी जो प्रोड्यूस करके कुछ दे रहे हैं, कोई हमें फिल्म बना के दे रहे हैं। पूरी एक टीम होती है जिनके साथ मिलके मूवीज बनाई जाती हैं, फिल्म्स बनाई जाती हैं, कैमरा होता है, कैमरा मैन होता है, लाइट होती है, एवरीथिंग is there, सारी बातें होती हैं। I am really hopeful, I am sure कि आपने कोई ना कोई मूवी के बारे में कभी ये देखा होगा कि वो कैसे बनती है, कोई डॉक्यूमेंट्री टीवी पे या कहीं आपकी नजर से गुजरी होगी, ठीक है। तो आज हमने इसी तरह की एक चीज के बारे में बात करनी है और यही हमारी vocabulary होगी इस पूरे यूनिट में। अच्छा, दूसरी बात, ग्रामर के अंदर हमने क्या देखना है। सबसे पहले आप ये पढ़ लें, प्रेजेंट परफेक्ट, कौन सा टेंस हमने स्टडी करना है, प्रेजेंट परफेक्ट। उस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अंदर क्या बातें होती हैं, आपने ये words पढ़े हैं कहीं जो मैं यहाँ लिख रही हूं? हाँ जी, कौन बताएगा? पढ़े हैं ये words कहीं कि नहीं? हैज बीन, have been. जी, हमने बात की थी अर्लियर एक्शन की, यानी एक ऐसा एक्शन जो हमने पहले कर दिया था, जो कि पास्ट में हुआ था और क्या है आज तक शायद चल रहा है, नहीं चल रहा, वो हमें नहीं पता, लेकिन हम बात करते हैं कि एक ऐसा एक्शन जो कहां से स्टार्ट हुआ है, पास्ट से स्टार्ट हुआ है और आगे चल रहा है और आगे चलता रहेगा। क्योंकि हम बात कर रहे हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की, तो ऐसा एक टेंस जो क्या है, एग्जैक्टली अर्लियर एक्शन है, पहले शुरू हुआ है और अब तक होता चला जा रहा है। तो इस तरह के हम टेंस को लिखने के लिए जो हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब यूज करते हैं वो है has been and have been. और इसके आगे हम क्या लगाते हैं, इसके आगे हम लिखते हैं एक्शन, यानी अपनी वर्ब्स। ये बात सबको समझ में आ गई थोड़ी थोड़ी? अच्छा, अब वर्ब लगाने के बाद अगली बात क्या करते हैं हम, उसके बाद हम लगाते हैं ऑलरेडी और येट। येट मतलब अभी तक, ठीक है, ऑलरेडी मतलब पहले ही, ये भी लिख दूं, पहले ही या पहले से ही, जो भी आप जैसे भी इसको देख लें। अच्छा, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कौन से वाला हमने देखना है, जहां पे हैज बीन और have been use हो रहा है, साथ वर्ब और एक्शन लग रहे हैं और उसके साथ क्या लगा हुआ है, ऑलरेडी, यानी एक्शंस हम बताएंगे किस तरह, ऑलरेडी या येट लगा के। ये बातें आपको भी समझ नहीं भी आई तो कोई मसला नहीं है, जब हम इस बात के बारे में एक्सरसाइजेस करेंगे तब ये बात मैं आपको और डिटेल से समझाऊंगी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना।
ओके, दूसरी बात हमने क्या देखनी है, बिन टू, गॉन टू। अच्छा, हम बात कर रहे हैं ना कि present perfect tense has been, have been है, एक्शन है, और एक्शन के साथ हम कौन से दो और ऐसे words हैं जो यूज करते हैं। अगर मैं आपको कहूं, ये बात कहूं कि एक ऐसा एक्शन है जो पास्ट में स्टार्ट हो गया था, ठीक है, या पास्ट में हुआ था। अगर मैं ये कहूं कि have you ever been to a zoo, क्या तुम कभी एक जू गई हो, क्या तुम कभी चिड़ियाघर गई हो, तो अगर मैं ये बात कर रही हूं तो आप कहेंगे yes I already have been to a zoo, मैं पहले ही बता देती हूँ कि मैं जू पहले गई हुई हूँ, ठीक है। तो जब आप ये बात करते हैं बिन टू, मतलब एक ऐसी जगह पे पास्ट में जाना जहां पर आप जाके वापस आ गए, ठीक है। यानी आपको अगर मैं कह रही हूँ कि आप जू गई हैं तो आप जू जाके वापस आ गई हैं ना आप। तो अगर मैं आपसे पूछ रही हूँ कि have you been to a zoo, तो आप कहेंगी यस I have been, मैं जा चुकी हूँ। तो ये ऐसा एक्शन जो हमारा पास्ट में है उसको शो करने के लिए हम क्या कहते हैं, बिन टू का वर्ड यूज करते हैं। और अगर मैं कहूँ कि एक ऐसा वर्ड जो आप कहते हैं गॉन टू, मतलब अगर मैं कहूँ कि आप मुझे घर पे नजर नहीं आ रहे, ठीक है, और मैं पूछती हूँ आपकी मामा से कि वेयर is Ayesha, तो आपकी मामा कहती हैं Ayesha has gone to the zoo, मतलब आयशा अभी हमें नजर नहीं आ रही, लेकिन आयशा कहाँ अभी गई हुई है और अभी जू में ही है। तो हम कहते हैं कि Ayesha has gone to the zoo, मतलब आयशा जू में ही है, अभी वापस नहीं आई। तो ये दो छोटी छोटी एग्जाम्पल्स मैंने आपको समझाई हैं। यही बात अगर आपको समझ नहीं आई तो कोई मसला नहीं है, हम आगे एग्जाम्पल्स के साथ इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, तब ये बातें आपको और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है बच्चों। हम स्टार्ट करते हैं बात एक्सरसाइज वन से। Read the dialogue and answer the question. आपकी बुक में बच्चों पेज 86 के ऊपर फर्स्ट एक्सरसाइज में क्या लिखा है कि आपने डायलॉग को पढ़ना है और इस क्वेश्चन का आंसर करना है। पहले आप क्या करेंगे, आप इस डायलॉग को reading करेंगे, पढ़ेंगे। इस वीडियो को जल्दी से पॉज करें, जाके उस डायलॉग की reading करके आए जो कि है आंटी ब्रिजेट और डैन के बारे में, ठीक है। जल्दी से पढ़ के वापस आए ताकि हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकें। तो बच्चों अब टाइम आ गया है कि हम इस क्वेश्चन का आंसर करें। What is Aunty Bridget's next film project? क्या बात हो रही है कि आंटी ब्रिजेट फिल्म्स बनाती हैं, she is a film maker, film producer, ठीक है। तो हम यहाँ लिखते हैं कि उनका नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या होगा। Her next project will be about apes, यानी कि उन्होंने बंदरों के बारे में एप्स की लाइफ के ऊपर क्या बनानी है, एक फिल्म बनानी है, ठीक है। अच्छा, यहां तक ये आंसर हमारा हो गया, एक्सरसाइज वन सॉल्व होगी। सबने उस डायलॉग की reading कर ली कि नहीं? जल्दी से reading कर लें अगर अभी तक नहीं की तो।
ऑल राइट, अब हम करने जा रहे हैं बच्चों exercise number two, ask and answer following questions about Aunty Bridget. Aunty Bridget के बारे में ये सारे सवाल क्या करने हैं, आपने एक दूसरे से करने हैं। और जब आपसे कोई ये सवाल करेगा, यानी आपका दोस्त, आपका बहन भाई, कोई सिबलिंग, तो आप आंसर्स कैसे करेंगे? ये काम आज हम मिलके करने वाले हैं। तो जो क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं आंटी ब्रिजेट के बारे में, हमने उन सारे क्वेश्चंस के क्या करने हैं, आंसर्स देने हैं। तो चलिए आंसर्स देते हैं। ओके, तो अब हमने क्या करना है बच्चों, इन क्वेश्चंस को पढ़ना है और इनके आंसर्स करने हैं। अच्छा जी, question number one, how many films has she made? सबसे पहले आपने ये बताना है कि आंटी ब्रिजेट ने कितनी फिल्में अभी तक बनाई हैं। हम आंसर लिखते हैं क्योंकि हमने reading की है तो हमें पता है कि she has made ten films so far. अभी तक उन्होंने कितनी फिल्म्स बनाई हैं? टेन, यानी दस फिल्में बनाई हैं। Number two, what other work has she done? इसके अलावा वो क्या काम करती थी? आपके डायलॉग के अंदर लिखा हुआ है कि आंटी ब्रिजेट फिल्म्स बनाने से पहले एक और काम करती थी। हाँ जी, she used to work in a zoo. She used to work in a zoo. Okay, next, what has she filmed in Africa? उन्होंने अफ्रीका में किस चीज के ऊपर फिल्म बनाई थी? हाँ जी, she filmed about cheetahs and birds. ठीक है, उन्होंने चीतास के बारे में और बर्ड्स यानी परिंदों के ऊपर क्या की थी, फिल्म्स बनाई थी। Number four, has she always been a film director? क्या वो हमेशा से फिल्म डायरेक्टर नहीं थी कि उससे पहले वो क्या करती थी? हमने बात की है कि she used to work in a zoo, वो तो जू में काम करती थी, तो हम कहते हैं no comma she has not, तो हम इसको कॉन्ट्रैक्शन में लिख लेते हैं हैजंट, फुल स्टॉप, खत्म answer. Next, has she ever been to Africa? क्या वो कभी अफ्रीका गई हैं? बिल्कुल गई हैं, तो हम कहते हैं yes comma she has. Six, has she made a film about apes yet? क्या उन्होंने, येट का मतलब क्या है, अभी तक, क्या उन्होंने अभी तक एप्स के बारे में यानी बंदरों के बारे में मूवी बनाई है कि नहीं? अभी नहीं बनाई। सो हम कहते हैं no not yet. No के बाद कॉमा, नॉट येट मतलब अभी तक नहीं बनाई, और आगे फुल स्टॉप। यहां तक ये क्वेश्चंस हमारे क्या हो गए, फिनिश हो गए। हमने मिलकर ये सीख लिया कि किस तरह हमने आंसर्स देने हैं उन क्वेश्चंस के जो कहां से स्टार्ट हो रहे हैं, हैज से, ठीक है, एक हेल्पिंग वर्ब से। और कौन से हमारे क्वेश्चंस हैं, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का क्वेश्चन फॉर्म। ठीक हो गया बच्चों, यहां तक ये बात हमें समझ आ गई है, सबने आंसर कर लिए मेरे साथ? ओके, अब हमने अगला काम क्या करना है, exercise number 3, ask and answer questions about the pictures. आपकी बुक में इस एक्सरसाइज के नीचे बच्चों पिक्चर्स दी गई हैं, जल्दी से आप इन पिक्चर्स को देख लें। हर पिक्चर के साथ आपको ये वर्ड लिखा हुआ नजर आ रहा है, शी बाय प्लेन टिकट, यानी शी बायज प्लेन टिकट, या वो एक लड़की है वो क्या कर रही है, प्लेन की टिकट बाय कर रही है। अब यहाँ पे हमने ग्रामर का वो पार्ट लिखना है। मैंने जो आपको शुरू में बताया था ना कि हमने ग्रामर का पार्ट करना है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के साथ और साथ ऑलरेडी, येट, इस तरह के words यूज करने हैं। हाँ जी, अब हमने क्वेश्चंस बनाने हैं। आपकी बुक के ऊपर दो एग्जांपल्स भी लिखी हुई हैं ब्लू कलर के बबल के अंदर, जल्दी से वो एग्जांपल्स रीड कर लें। हाँ जी, इसी तरह हमने बनाने हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं काम, शी बाय प्लेन टिकट्स। हमने जो बनाने हैं क्वेश्चंस, हम यहाँ से उसको बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने क्या करना है, शी है विच मीन्स कि हम सिंगुलर के साथ कौन से वाली हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, हैज या हैव? बिल्कुल सिंगुलर है तो हैज लगाएंगे। फिर क्या लिखेंगे, प्रोनाउन। हैज she bye किस में चेंज हो जाएगा, पास्ट में। परफेक्ट टेंस के अंदर हमेशा वर्ब किस में चेंज हो जाती है, पास्ट में, याद रखना है। Has she bought plane tickets yet. अब यहाँ पे हमने येट का वर्ड यूज करना है क्योंकि हम पूछ रहे हैं कि क्या उसने अभी तक प्लेन की टिकटें खरीदी हैं या प्लेन के लिए जाने के लिए टिकट्स खरीदी हैं कि नहीं। तो हमें पता चल गया कि हमने येट का वर्ड यूज करना है। साथ आंसर्स, कोई भी आंसर आप लिख सकते हैं, यस कॉमा शी हैज। और अगर हमने ये लिखना है कि शी हैज नॉट, तो हम क्या लिखेंगे, बिल्कुल ऐसे नो शी हैजंट या no she has not. Okay, number 2, she pack bag. Okay, question बनाते हैं, हैज शी पैक लिखेंगे कि पैक्ड लिखेंगे? हाँ जी, पैक्ड लिखेंगे, ईडी लगा के पास्ट पार्टिसिपल लगा के पास्ट की वर्ब बनाएंगे। शी पैक्ड द बैग या her bag yet, question mark. हम लिखते हैं नो शी हैजंट, यानी उसने अभी तक ये काम नहीं किया, फुल स्टॉप। कोई भी आंसर आप लिख सकते हैं, आंसर आपकी अपनी मर्जी है। ठीक है बच्चों, समझ आ गई? यहां तक सबने नोटबुक पे मेरे साथ ये काम कंप्लीट कर लिया है। ओके, अब हम बाकी के क्वेश्चंस को बनाने लगे हैं।
ठीक है, तैयार हैं अगले काम के लिए? Okay, number three, she do the shopping. Okay, कर लेते हैं, हमें तो बहुत इजी है, ये आता है। हैज she, अब डू किस में चेंज हो जाएगा? डन। एक बात हमें पता है कि डू की फॉर्म डिड में कब चेंज होगी? सिर्फ जब हम क्या कर रहे हैं, पास्ट परफेक्ट टेंस में, बस। उसके अलावा कहीं पर भी आपने डिड यूज नहीं करना, ठीक है। Has she done the shopping yet? Question mark, और आगे आप आंसर लिख दें, yes comma she has, full stop. Number four, she water plants. Has she, very good, water की थर्ड फॉर्म क्या होगी? वाटर मतलब पौधों को पानी देना, वाटर प्लांट्स मीन पौधों को पानी देना। अगर हम क्या करेंगे, पास्ट में चेंज करेंगे तो ईडी पार्टिसिपल लगा के हमने वाटर्ड कर दिया, watered plants yet, full stop, question mark, no she hasn't. Okay, next, she cook supper. Has she cooked? अब क्या वर्ब चेंज हो जाएगी, फिर ईडी की फॉर्म लगा के क्या करेंगे, हम कुक्ड बना देंगे। She cooked supper yet? No she hasn't. Next, she collect rubbish. Has she collected the rubbish? Rubbish मतलब वेरी गुड, कूड़ा। येट, क्या उसने अभी तक कूड़ा इकट्ठा किया है कि नहीं? No, she hasn't. Okay, she clean shoes. Has she cleaned her shoes? आप साथ में एक प्रोनाउन भी यूज कर सकते हैं, cleaned her shoes yet? Question mark, yes comma she has, full stop. Next, eight, she call taxi. Has she, call change कर देंगे हम कॉल्ड में, कॉल्ड द टैक्सी येट, क्या उसने अभी तक टैक्सी बुलाई है? Yes She has, full stop. अच्छा, हमने एक बहुत ज़रूरी काम आज सीख लिया, किस तरह हमने हैज के साथ क्या करना है, स्टार्ट में लगा के बनाने हैं क्वेश्चंस और उनके आंसर्स करने भी हमें आ गए। अगर मैं कहूं कि मैं डू के साथ एक क्वेश्चन स्टार्ट कर रही हूं, do you call the taxi, तो आप उसका आंसर कैसे करेंगे? Okay, very good, I am so happy कि आपको याद है कि डू क्वेश्चन के आंसर्स कहाँ से स्टार्ट होते हैं, यस या नो से। वेरी गुड स्टूडेंट्स, यहाँ तक हमारा लेसन नंबर वन बिल्कुल कंप्लीट होता है। हमने क्या किया, लेसन नंबर वन में दिए गई सारी एक्सरसाइजेस को सॉल्व कर लिया। अब हम करने जा रहे हैं लेसन नंबर टू, जो कि है बहुत छोटा सा, और उसमें हम करने जा रहे हैं सिर्फ एक एक्सरसाइज जो कि इसी तरह के काम से रिलेटेड है, यानी हमने इसी तरह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को यूज करके sentences बनाने हैं। तो आइए उस काम को स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, जल्दी से बच्चों पेज नंबर 87 पे आ जाए, हम अगले काम की तरफ चलते हैं। अगला काम हमारा है लेसन नंबर टू, जिसका नाम है वेरी गुड words. अच्छा, अब हम करने जा रहे हैं एक ही एक्सरसाइज है इसकी जो हमने करनी है, वो है talk about the people in the pictures. फिर आपकी ही बुक पे 87 पेज पे इन words के साथ 8 पिक्चर्स बनी हुई हैं। क्या आपको वो 8 पिक्चर्स नजर आ रही हैं? ओके बच्चों, इन 8 पिक्चर्स के साथ आपको एक्शंस नजर आ रहे हैं जो सारी की सारी पिक्चर्स पे दिए गए बंदे या पीपल कर रहे हैं। ठीक है, समझ आ गई? अब हमारा काम क्या है, हमने क्या करना है, talk about the people in the pictures. दो बातें यहाँ हमने देखनी है। मैंने यहाँ पे सब words के आगे क्या लिख दिया है, बिन टू, गॉन टू। आप एक चीज पिक्चर पे जल्दी से देखो, हर पिक्चर के ऊपर या तो जिस बंदे के बारे में बात हो रही है, या तो वो उस सिचुएशन में या उस जगह के अंदर है अभी, या तो वो उस जगह के बाहर है। तो अगर उस जगह के अंदर है तो हम कौन सा वाला वर्ड यहाँ यूज करेंगे, बिन टू या गॉन टू? ओके, मैं रिवाइज कर देती हूँ। बिन टू इस तरह की सिचुएशन के लिए यूज किया जाता है बच्चों, जहां पर आप पहले हो आए हैं, अभी फिलहाल वहां पर नहीं है। तो हम कहते हैं I have been to zoo, मैं एक दफा जू गई थी, ठीक है, या मैं जू गई हुई हूँ, दैट्स ऑल। अगर मैं इस तरह कहूँ कि मैं जू जा रही हूँ या मैं जू गई हुई हूँ, तो अगर मैं इसको इस तरह बोलूं I have gone to zoo, यानी मैं जू गई हुई हूँ, मैं घर पे नहीं हूँ। स्टार्ट करते हैं इस काम को। इंग्लैंड, एक लड़का बना हुआ है, लड़के की पिक्चर के साथ लिखा है इंग्लैंड, तो हम लिखेंगे ही बिन टू, क्योंकि वो बता रहा है कि मैं इंग्लैंड गया था। अच्छा, हम लिखते हैं answer he has been to the England. वो लड़का ये कह रहा है कि वो इंग्लैंड गया है। इजिप्ट, दे गॉन टू, हम लिखते हैं दे हैव, क्योंकि अब दे क्या है, प्लूरल है, तो हैव लगा दिया। They have been gone to Egypt. Okay, full stop. The library, been to. They have been to the library. वो लाइब्रेरी गई थी दो लड़कियां। Number four, they been to. They have been to the zoo. Number five, school. They gone to. They have gone to the school. Full stop. The doctor gone to. He has gone to the doctor. वो डॉक्टर के पास गया था। The shopping mall, they been to. हम लिखते हैं they have been to the shopping mall. वो शॉपिंग मॉल में गए थे। Okay, the South Pole, he gone to. वो अभी भी कहाँ है? साउथ पोल में है। He has gone to the South Pole. Full stop. अच्छा, यहाँ पर जितने भी sentences मैंने लिखे हैं मैं उनको क्या करती हूँ, अंडरलाइन कर देती हूँ ताकि आपके लिए इनको देखना और लिखना आसान हो जाएगा। आपको साथ साथ इन sentences को पढ़ के बच्चों ये भी समझ आ जाएगी कि आपने कहाँ कहाँ गॉन टू और बिन टू लगाना है, और आपको इस चीज को करना खुद से भी आ जाएगा कि आपने कहाँ पर बिन टू और गॉन टू लगाना है। पिक्चर को देख के इनको दोबारा से पढ़ के देख लो एक दफा, जहां जहां पर पिक्चर्स के अंदर अभी वो शख्स या वो बंदा या नाउन जिसके बारे में बात हो रही है वो अगर उस पिक्चर के उस इमेज के अंदर है, उस जगह के अंदर है तो लिखेंगे गॉन टू। अगर कहेंगे वो वहां से वापस आ गया है तो हम कहेंगे दे और ही और she has been to. ठीक है, समझ आ गई सबको? यहां तक बच्चों हमारी एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई एंड that's all. इसके अलावा हमने लेसन टू में और कुछ नहीं करना। यहां तक हमारा ये काम भी हो गया बिल्कुल खत्म। बच्चों आज का लेसन यहाँ होता है खत्म। हमने आज मिल के किया lesson number one and lesson number two. हम अगली वीडियो में मिलेंगे जहां हम करने जा रहे हैं लेसन नंबर थ्री। तब तक के लिए अपना काम करते रहिए, खुश रहिए, सारा काम अपनी नोटबुक पे और बुक पे करते रहिएगा साथ साथ। मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।